जहिन दोस्तों क्या हाल है आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल नोटिस दाटेट में एक और इंपॉर्टन नीउस के साथ आप सभी का स्वागत है आए शुरू करते हैं लिजेंडरी पीटी उसा भारती ओलंपिक संकी पहली महिला ध्यक्ष बनने के लिए तैयार है क्योंकि इवह 10 दिसंबर को चुनाव के लिए सीर्सपत के लिए आकेलियों में द्वार होंगी पीटी उसा को इंडियन उलंपिक अशोशियेशन के अथलीट आयोग द्वारा उतक्रिष्ट योगिता वाली आठ खिलाडियों में से एक के रूप में भी चुना गया है वह इंडियन उलंपिक अशोशियेशन के 95 साल के दिहास में प्रमुख बनने वाली पहली महिला उलंपियन और पहली अंतराष्टिय पतक विजेता भी होंगी आए जानते हैं पीटी उसा के रिकॉर्ड के बारे में पीटी उसा सबसे सुसोभित भारती एठिलीटों में से एक है जीनोंने 1982 से 1994 तक एशियाई खेलों में 4 स्वर्ण साइथ 11 पतक जीते हैं उन्होंने 1986 के सियोल एशियाई खेलों में सभी 4 स्वर्ण पतक जीते थे जिसमें 200 मीटर, 400 मीटर, 400 मीटर बाधा दर और 4 गुड़ा 400 मीटर रिले भी सामिल हैं और 100 मीटर में रजत पतक जीता था उन्हें लज अंजलेस О्लम्पिक 400 मीटर बाधा दर के फाइनल में पतक से छूखने के लिए सबसे ज़़्याद याद किया जयाता है जहां उन्होंने रोमानिया की क्रिष्टियाना कोजु कारू ने सेकेंड के सौवे हिस्से से हराया था भारत की केंद्रे मंत्री किरन रिज्जुम, Ministry of Law and Justice of India ने भी बधाई देते हुए कहा Congratulations to legendary golden girl VT Usa on being elected as the president of Indian Olympic Association I also congratulate all the sporting heroes of our country on becoming the office bearer of the prestigious Indian Olympic Association Our nation is proud of them उमीद है आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें Thanks for watching